Namaste dosto, swagat hai aapka anshimaboutique channel में। दोस्तों, आज मैं आपको 3 piece princess cut blouse की कटिंग करना बताऊंगी। दोस्तों, मैं उस मैं आपको इस ब्लाउज़ की पेपर कटिंग करना बताऊंगी। दोस्तों, इसमें हम 3 पीस में कटिंग करेंगे, इसका बेल्ट हम अलग निकालेंगे और प्रिंसेस कट का ब्लाउज जो है वो अलग से निकालेंगे। तो दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए हम शुरू करते हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, ये हमारा, मैं आज आपको इसकी पेपर कटिंग बताऊंगी। तो हम अपने ब्लाउज़ में बैक का जो पल्ला होता है वो नॉर्मल जैसे हर ब्लाउज़ में हम करते हैं वही कटिंग हमें करना है। तो दोस्तों, ये मैंने बैक पल्ला अपना कटिंग कर लिया है और मैंने स्लीव की भी कटिंग कर ली है। दोस्तों, मुझे आपको सिर्फ इसके आगे का पल्ला कट करके बताना है जो कि 3 पीस प्रिंसेस कट है। तो दोस्तों, पीछे का हमारा और स्लीव हमारा जैसे हम हर ब्लाउज़ में, बेल्ट ब्लाउज़ में या फिर फोर टस्क वाले ब्लाउज़ में कटिंग करते हैं वही कटिंग होगा। बस हमारा आगे का पल्ला अलग से कट होता है जो अलग तरीके से होता है, तो मैं वही आपको कट करके बताऊंगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हम 34 इंच साइज़ का ब्लाउज़ कट करेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए हमें जितना हमें गला अपना, जितना हमने इसका ब्रॉडनेस रखा है, जितना शोल्डर रखा है, सब हमें उतना ही रखना है। दोस्तों, बस हमें अलग से अपना क्या, अपना 3 पीस जो निकालना है हम वही आपको बताएंगे। तो दोस्तों, यहाँ से हम अपना ब्रॉडनेस का निशान लगा लेंगे, यहाँ से हम आर्म होल का निशान लगा लेंगे। दोस्तों, ये हमारा, ये हम बैक पल्ले का आर्म होल का निशान लगाएंगे और बाद में हम इसके अंदर से कव दे के कटिंग कर लेंगे। और दोस्तों, यहाँ से हम ब्रॉडनेस का निशान लगा के फिर जितना हमको अपने आगे का गला रखना है उतने पे हम निशान लगा लेंगे। दोस्तों, हम सा-, उम, साढ़े छः इंच का गला रखेंगे तो यहाँ से निशान लगा लेंगे और यहाँ से हम 2.5 इंच पे मार्क कर लेंगे। और दोस्तों, फिर यहाँ से हम इसको ऐसे मिला लेंगे और यहाँ से हम अपने गले की गोलाई दे देंगे। तो दोस्तों, हमारा इतना तैयार हो गया है। अब हम आपको बताएंगे कि इसमें हमें क्या करना है। तो दोस्तों देखिए, हमारी लंबाई, आपको जितनी भी लंबाई रखनी है आप उतनी लंबाई अपनी ले लीजिएगा। उसमें से प्लस आपको अगर नीचे से फोल्ड करना है तो प्लस 1.5 इंच करिएगा और अगर नहीं फोल्ड करना है तो ऊपर का मार्जिन और यहाँ से हमें क्रॉस पट्टी जोड़ने का मार्जिन आधा इंच और नीचे का फोल्ड का, यानी हमें 2 इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। और अगर आप फोल्ड करेंगे तो 2 इंच और प्लस 1.5 इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे। और हमारा इसमें बस्ट साइज़ साढ़े आठ इंच का होगा तो हम यहाँ से साढ़े आठ इंच पे मार्क करेंगे और प्लस हम इसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेते हैं, जिसमें हम जब प्रिंसेस कट बनाते हैं तो उसके सिलाई में जाता है। तो यहाँ से हम नौ इंच का ले लेंगे और देखिए हमारा प्लस डेढ़ इंच का मार्जिन आ गया है। तो दोस्तों यहाँ से हमारा साढ़े नौ इंच है, नीचे भी हम साढ़े नौ इंच प्लस हम आधा इंच इसमें एक्स्ट्रा लेके निशान लगाएंगे, क्योंकि जब हम यहाँ से अपना बनाते हैं तो ये प्रिंसेस कट जब बनाते हैं तो उसमें एडजस्ट हो जाता है। तो यहाँ से हम साढ़े दस पे मार्क कर लेंगे और इसको हम यहाँ से ऐसे मिला देंगे। तो दोस्तों हमारा ये निशान लग गया है। और दोस्तों देखिए ये हमारा बैक गला का है। अब हम इसमें फ्रंट गला का निशान लगाने के लिए यहाँ से पौने एक इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम शेप दे देंगे। देखिए दोस्तों ये हमारा फ्रंट का हो गया। अब दोस्तों हम इसमें अपना बस्ट साइज लेंगे, तो हमारा बस्ट पॉइंट आएगा इसमें नौ इंच पे, तो हम साढ़े नौ इंच पे मार्क करेंगे। और दोस्तों इसमें हमें अपनी क्रॉस पट्टी निकालनी है, तो उसके लिए मैंने क्रॉस पट्टी निकालने के लिए मैंने आपको एक वीडियो बनाया है, आप उसमें देख लीजिएगा कि हम किस साइज़ में कितना क्रॉस पट्टी निकालते हैं। तो दोस्तों इसमें हमारा क्रॉस पट्टी हम ग्यारह इंच पे मार्क करेंगे और ग्यारह इंच पे मार्क करने के बाद हम यहाँ से इसको ऐसे सीधा कर लेंगे। देखिए दोस्तों इसको सीधा करने के बाद हम यहाँ से आधा इंच एक्स्ट्रा ऊपर करेंगे और इधर से आधा इंच हम नीचे करेंगे और यहाँ से हम इसकी गोलाई दे देंगे। देखिए दोस्तों ऐसे गोलाई देने के बाद इसका शेप बहुत सही आता है। तो दोस्तों यहाँ से गोलाई देने के बाद हम यहाँ से ये हमारा टच पॉइंट है, यहाँ से हम यहाँ ऐसे मार्क कर लेंगे। दोस्तों यहाँ से हम टच पॉइंट लेंगे और यहाँ से हम लगभग साढ़े तीन इंच पे एक मार्क करेंगे और यहाँ से हम ये सीधा निशान लगा लेंगे और इस निशान को हम ऐसे गोल करते हुए यहाँ से ऐसे आर्म होल में मिला देंगे।
ऐसे। अब दोस्तों हमें क्या करना है, हम यहाँ से यहाँ से हमें लगभग डेढ़ इंच पे एक मार्क करना है और यहाँ से मार्क करने के बाद जो हमारा ये टच पॉइंट लगा था, ये यहाँ पे हम इसको ऐसे मिला लेंगे। दोस्तों इसको मिला लेंगे और फिर हमने जहाँ जहाँ से अपना निशान लगाया है वहाँ वहाँ से इसको हम कट कर लेंगे। और दोस्तों इसकी आर्म होल की कटिंग करते समय हमें अपने आर्म होल को थोड़ा एक्स्ट्रा कट करना होगा। देखिए दोस्तों हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट किया है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी कि हम इसको एक्स्ट्रा कट क्यों करते हैं। देखिए दोस्तों हमने ये कट कर लिया। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ से जो हमारा टच पॉइंट है, यहाँ से हमने निशान लगाया था दो इंच पे, ये है, और यहाँ से हम इसकी हल यहाँ से हल्का सा एक कट दे देंगे ताकि दोस्तों हमें पता रहे कि हमें ज्वाइंट कहाँ से करना है। दोस्तों हम इसका शेप ऐसे ऐसे कर लेंगे और दोस्तों यहाँ से जब हम इसको ऐसे ज्वाइंट करेंगे तो ये हमारा एकदम परफेक्ट आएगा। तो दोस्तों हमें दोनों साइड से इसमें अपना नॉचेज यहाँ से लगा लेना है। देखिए तो देखिए दोस्तों हमने ये कट्स लगा लिया है और ये हमारा बराबर से आ गया है और ये हमारा इसकी ये क्रॉस पट्टी है। दोस्तों अब हम जब इसको स्टिच करेंगे यहाँ से, दोस्तों हमने इधर से एक इंच एक्स्ट्रा इसलिए लिया था ताकि ये हमारा आधा आधा इंच यहाँ से ऐसे, इसमें से आधा इंच और यहाँ से आधा इंच हमारी सिलाई में जाएगा, ये हमारा सिलाई में जाएगा। तो दोस्तों जब ये सिलाई में जाएगा तो ये हमारा ऐसे बराबर से आ जाएगा। और दोस्तों, जब हम इसको ज्वाइंट करते हैं तो ये कभी-कभी पल्ला छोटा या बड़ा हो जाता है, तो इसके लिए हम यहाँ से एक्स्ट्रा कट करते हैं ताकि हमारा ये जब छोटा बड़ा हो तो हम उसको बराबर से कट करके और हम बराबर से इसका आर्म होल बना सकें। दोस्तों, वो मैं आपको स्टिचिंग करते समय बताऊंगी कि उसमें हम कैसे करते हैं। और ये यहाँ से हमको ऐसे मिला के इसको ऐसे रखना है। देखिए दोस्तों, ये हमारा पहले हमें यहाँ से कट से कट मिलाना है यहाँ से, और उसके बाद ये हम ऐसे रखेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा थोड़ा सा बड़ा पल्ला आ गया है, तो इसी की वजह से हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखते हैं। और दोस्तों, इसका ये हमने गले का शेप जैसे दिया है वैसे हम इसको कट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारा three, three piece princess cut blouse की पेपर कटिंग है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको कपड़े पे रख के कैसे कटिंग करते हैं। हमारा कपड़ा है, अब हम इस पे अपना जो हमने पेपर कटिंग किया है three piece princess cut blouse का, उसको रख के कट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, हमने इसको रख लिया है बराबर से। अब हम इस पे निशान लगा लेंगे और इसको हम कट करेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारा बैक पल्ला कट चुका है। अब हम आगे के पल्ले की कटिंग करेंगे। तो दोस्तों, आगे के पल्ले की कटिंग करने के लिए हमें इसको थोड़ा बढ़ाना होगा क्योंकि हमने उसमें एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। तो दोस्तों, हमने देखिए आगे के पल्ले को ऐसे रख लिया है अपने कपड़े पे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों, कटिंग करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने अपने जो पेपर कटिंग किया था उसमें हमने एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लिया था, एक्स्ट्रा पेपर कटिंग नहीं किया था जिसमें हम मार्जिन रखेंगे। तो मार्जिन को रखने के लिए दोस्तों, यहाँ से हम एक इंच एक्स्ट्रा इसमें मार्जिन रखेंगे क्योंकि आधा इंच हमारा ऊपर की सिलाई में जाएगा और आधा इंच जब हम यहाँ से बेल्ट जोड़ेंगे उसके लिए, तो यहाँ से हम बारह इंच पे मार्क कर लेंगे। दोस्तों, हम यहाँ से देखेंगे कि हमारा ये एक इंच एक्स्ट्रा होगा तो इधर भी हम एक इंच एक्स्ट्रा ऐसे मार्क कर लेंगे और इसको हम यहाँ से ऐसे इसमें मिला देंगे।
और इसको मिलाने के बाद दोस्तों हम इसको यहाँ से रखेंगे और इसमें भी हम एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखेंगे। आधा इंच हमारा इधर जब हम इसमें अपना पट्टी जोड़ेंगे तब जाएगा और आधा इंच हमारा नीचे रहेगा, क्योंकि जब हम इसमें अपने फोल्ड के लिए पट्टी जोड़ेंगे या फिर इसको फोल्ड करेंगे तो उसके लिए। तो यहाँ से हम एक इंच एक्स्ट्रा नीचे मार्क कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ से हम मार्क कर लेंगे और इस मार्क को हम ऐसे सीधा कर लेंगे। अब दोस्तों हमें करना क्या है, हम जहाँ से हमारा है हम इसको ऐसे निशान लगा लेंगे। अब दोस्तों हमें यहाँ से नहीं, इस मार्क से निशान लगाना है और यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों हमने सारे पल्ले का ऐसे निशान लगा लिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। दोस्तों हमारा जो ये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा हमने कटिंग किया था पेपर कटिंग, हम उसको एक्स्ट्रा ही करेंगे। जब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे तब हम इसको कट कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों हमने यहाँ से जो निशान लगाया है और ये जो हमारा बीच का कट्स है यहाँ से हम निशान लगा लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ से कट्स लगाना है। बिना कट्स लगाए दोस्तों हमारा ये सही नहीं होगा, क्योंकि हमें कट से कट मिला के ही इसको ज्वाइंट करना है। तो यहाँ से हम निशान लगा लेंगे और यहाँ से हम इसको ऐसे कट कर लेंगे। देखिए दोस्तों हमने कट लगा लिया है। अब हम यहाँ से इसको ज्वाइंट करेंगे। अब दोस्तों ये हमारा बेल्ट है, इसकी भी कटिंग हम कर लेंगे।
अब दोस्तों, ये जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है, इसमें से हम अपनी स्लीव निकालेंगे। तो दोस्तों, स्लीव निकालने के लिए हम कैसे निकालते हैं, इसके लिए मैंने वीडियो बनाई है, आप उस वीडियो को देख के इसकी स्लीव निकाल सकते हैं, जिसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो दोस्तों, ये हमारे ब्लाउज़ की कटिंग हो गई। अब हम इसी अपने इस अस्तर को रख के अपने फैब्रिक पे इसको कट कर लेंगे और उसकी स्टिचिंग करेंगे। दोस्तों, जैसे हमने pepar अपने अस्तर पे pepar रख के कटिंग किया है, उसी तरह से अस्तर को अपने इस कपड़े पे रख के इसकी कटिंग भी हम कर लेंगे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इससे रिलेटेड जो कुछ भी आपको समझ में नहीं आया हो कि मैंने कहाँ से कैसे निशान लगाया है, कहाँ से कितना कपड़ा लिया है, तो वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसकी स्टिचिंग मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगी कि इसकी स्टिचिंग कैसे की जाती है। तो दोस्तों, आप मेरी वीडियो को देखते हैं, उसे पसंद करते हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।